सो हेलो एवरीवन, आज की टॉपिक हम लोग microsoft excel से स्टार्ट करने वाले हैं। microsoft excel उन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है जो इंटरेस्टेड है डेटा शीट्स को बनाने में, जो किसी ऑफिस में जॉब करना चाह रहे हैं, जो किसी कंपनीज में एक अच्छी सैलरी अचीव करना चाह रहे हैं, तो उन सब के लिए ना काफ़ी ज़्यादा डिमांडेबल टॉपिक होने वाला है ये microsoft excel। और सबसे बड़ा चीज़, आप यहाँ पे Excel सीखने आए हो ना, तो आपको एक सीरियस वे में इन चीज़ों को सीखनी पड़ेगी। रीजंस क्या है ना, जब तक आप में सीरियसनेस क्रिएट नहीं होगा कि आपको ये चीज़ें सीखनी है, तब तक आप इन सब चीज़ों के ऊपर ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखा पाओगे, और इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप सीख नहीं पाओगे। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैं microsoft excel स्टार्ट करता हूँ। ये टॉपिक जो Hindi मीडियम वाले बच्चे हैं, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं, सबके लिए ये कवर अप है। सो, चलिए शुरू करते हैं Excel के टॉपिक को।
और मैं ये इंडिया।
So a software program created by Microsoft, चूंकि microsoft excel जो है ना, ये माइक्रोसॉफ्ट के जरिए डेवलप किया गया है, माइक्रोसॉफ्ट है ना, ओके, जिसका काम होता है organise number and data with formulas and function, जिसके अंदर ना हम लोग काफी सारे नंबर्स को ऐड कर सकते हैं with the form of data. Data के फॉर्म में हम इन सब चीजों को ना रख सकते हैं। मतलब आप कह सकते हो कि इसमें ना डेटा शीट तैयार किया जा सकता है, और उस, उस डेटा के अंदर ना आप काफी सारा नंबर्स, काफी सारे लेटर्स, सबके कॉम्बिनेशंस के साथ ना अलग-अलग फॉर्मूला को डिफाइन कर सकते हो, अलग-अलग फंक्शंस को डिफाइन कर सकते हो। Excel analysis is ubiquitous around the world and used by business of all size of perform financial analysis. Excel का जो यूज है ना, Excel की जो, अ, विश्लेषण है ना, वो पूरी दुनिया में सर्वव्यापी हो चुकी है, समझ गए ना, क्योंकि ये एक अलग सा ही आपको फील प्रोवाइड करता है। ये छोटे साइज का बिजनेस हो, बड़े साइज का बिजनेस हो, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी है। तो आपको ये समझ में आ रहा होगा कि भाई Excel क्यों सीखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हर तरह के बिजनेस वालों के लिए ना microsoft excel बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक मैनेज करता है, ठीक है ना। सो बात आती है कि microsoft excel किसके लिए उपयोगी है, तो इस वाले टॉपिक को हमने यहाँ पे, आ, हिट करके रखा है कि microsoft excel किसकी किसके लिए उपयोगी है। तो अगर आप डेटा एंट्री बेस वर्क करना चाह रहे हो, आपका मन है कि आप डेटा एंट्री का काम करो, ठीक है ना, तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान में रख के ना microsoft excel बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त के टॉपिक मैनेज करती है डेटा एंट्री वालों के लिए। डेटा का मैनेजमेंट, डेटा का रिकॉर्ड करना है प्रॉपरली। आप डेटा का मतलब आप समझ रहे हो, डेटा का मतलब हो रहा है कि आप किसी भी एम्प्लॉयज़ का डेटा शीट लाइक नाम, उसका एड्रेस, उसकी सैलरी, उसकी अदर डिटेल्स, एड्रेस, ये सारी चीज़ों को, फ़ोन नंबर, इन सब चीज़ों को एक जगह पे रखना, तो प्रॉपरली मैनेज करना, ये सारी चीज़ें डेटा मैनेजमेंट के अंदर आती है, मतलब डेटा के अंदर आती है। और उस डेटा को हम कहाँ रख सकते हैं, किसी छोटे मोटे सॉफ्टवेयर में तो रख नहीं सकते, तो microsoft excel ने इसके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सॉफ्टवेयर है। और दूसरी चीज़ है अकाउंटिंग, मतलब ये अकाउंटिंग हमारी थर्ड टॉपिक्स के अंदर है कि अकाउंटिंग करने वाले जो लेखा जोखा करते हैं, लेखांकन मतलब यहाँ पे अकाउंटिंग का मतलब हो गया कि अगर हम लोग बिजनेस में लेन देन करते हैं, समझ गए ना, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की, तो इन सब चीज़ों के लिए अकाउंटिंग की टॉपिक बहुत ही ज़्यादा मैनेजमेंट होती है, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होती है। Excel में इसका रिकॉर्ड बहुत ही आसानी से रखा जा सकता है। उसी तरह से फिनेंशियल एनालिसिस की टॉपिक आती है। अगर आप वित्तीय विश्लेषण कर रहे हो किसी भी तरह की, ठीक है ना, आप फिनेंशियल मतलब आप पैसे से रिलेटेड चीज़ों को प्रॉपरली रिकॉर्ड करके रखना चाह रहे हो अच्छे तरीके से, तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा सेक्शन है। चार्टिंग एंड ग्राफिंग, आप अपने बिजनेस की ना जो गतिविधि है, बिजनेस की जो जो भी घटना घट रही है, उन सब चीज़ों को अगर आप एक ग्राफ के फॉर्म में रखना चाहते हो, है ना, आप देखते हो ना डिफरेंट डिफरेंट ग्राफ होता है कि इस ईयर ज़बरदस्त का बिजनेस हुआ था, आप देखोगे ग्राफ ना अलग अलग वे में चलता है, तो आप इन सब चीज़ों को एज अ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन रखना चाह रहे हो, तो ऐसे भी सिचुएशन में ना काफ़ी ज़्यादा ये ज़बरदस्त की टॉपिक मानी जाती है। प्रोग्रामिंग मतलब अगर आपको अपने बिजनेस को प्रॉपर वे में प्रोग्राम, एक व्यवस्थित तरीके से रखना है, एक व्यवस्थित वे में, एक सलीके से अगर आप इन सब चीज़ों को रखना चाह रहे हो ना, तो इन सब चीज़ों की भी टॉपिक इसके अंदर कवर होता है। टाइम मैनेजमेंट, टाइम की प्रॉपरली मैनेजमेंट होती है, आप कम समय में जल, जल्दी से रिजल्ट प्राप्त कर सकते हो, है ना, छोटे छोटे कार्य को। टास्क मैनेजमेंट, आप किसी भी तरह का टास्क करना चाह रहे हो इसके अंदर कवर कर सकते हो। फिनेंशियल की मॉडलिंग बना सकते हो। Customer relationship management, CRM, CRM की भी टॉपिक इसके अंदर बहुत अच्छे से मैनेज की जा सकती है। Almost anything that needs to be organise, मतलब इवन आप यूँ कह सकते हो ये सारी चीजें जिन चीजों को ना प्रॉपर ऑर्गेनाइज किया जा सके, वो सारी चीजों का प्रॉपर रिकॉर्ड, मतलब आप जिन चीजों को एक प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज कर सकते हो ना, ये सारी चीजें microsoft excel के अंदर कवर होंगी, है ना। और ये बहुत ही आसान सा टॉपिक हो जाता है microsoft excel को कवर करने का, ठीक है ना। फ्रेंड्स, आप लोग अगर ये वीडियो समझ में आ रहा है, वीडियो की चीज़ों को मैं एकदम बेसिक लेवल से लेके चल रहा हूँ, तो आप अगर फर्स्ट टाइम यहाँ पे आए हुए हो ना, तो प्लीज़ आप चैनल्स को सब्सक्राइब फटाक से कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो। इससे रिलेटेड और भी ज़बरदस्त वीडियोस आएंगे, साफ सुथरी वीडियोस है, बहुत ज़्यादा इधर उधर चीज़ों की बातचीत नहीं है, क्योंकि मैं खुद एक कंप्यूटर institute चला रहा हूँ और मुझे लगभग ना टेन इयर्स का एक्सपीरियंस है इन सब चीज़ों के अंडर। तो मैं जो भी आपको सिखाऊंगा ना वो बेस्ट तरीके से सिखाऊंगा। और सबसे बड़ी चीज़ है ना कि मैं ऐसी चीज़ों को सिखाने वाला हूँ कि आप आसानी से ना किसी भी कंपनी सेक्टर्स में ना प्रॉपर वर्क कर पाओगे, कहीं पर भी कोई क्वेरीज जनरेट नहीं होगा, वो भी microsoft excel से रिलेटेड, ये वादा है मेरा। So what you will learn in Excel, मैं यहाँ पे क्या क्या कवर करूंगा आपको microsoft excel के अंदर। सो, सबसे बहुत ही ज़्यादा जो नेसेसरी वाला पार्ट्स है वो है मैथमेटिक्स टॉपिक। मतलब यहाँ पे मैं पूरी बेसिक मैथमेटिक्स टॉपिक्स को कवर करूंगा कि बेसिक चीज़ें अपनी कवर हो जाए, है ना, कि बेसिक चीज़ जब तक बेसिक मैथमेटिक्स आपकी कवर नहीं होगी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएंगी, है ना। तो प्रॉपरली पूरी की पूरी एकदम बेसिक फॉर्मूला को यूज़ करेंगे कि बेसिक से स्टार्ट करेंगे, लाइक प्लस करना, माइनस करना, गुणा करना, डिवाइड करना, ये काफ़ी चीज़ों को हम लोग यहाँ पे कवर करने वाले हैं, जिससे हम लोग ना बड़े बड़े मैथमेटिक्स फॉर्मूला को डिफाइन कर पाएंगे। जब तक छोटी चीज़ों को नहीं सीखोगे तब तक बड़े काम को आप नहीं कर पाओगे। और सबसे बड़ा चीज़ है ना, काफ़ी ज़्यादा ऐसा क्वेरीज आता है हम लोगों के पास कि सर बहुत तरह का फॉर्मूला आप लोग ऑटोमेटिक बना लेते हो, कैसे बना लेते हो, कैसे आपका ना सेंस डेवलप है कि ये फॉर्मूला आसानी से मैनेज हो जाएगा, है ना। तो बात आप एक चीज़ समझ जाओ, जब तक अपने को बिगिनर्स लेवल का नॉलेज नहीं होगा, समझ गए ना, जब तक आप बिगिनर्स चीज़ों को नहीं समझोगे तब तक आप ना एडवांस वाली बात नहीं समझ पाओगे। सिंपल सी बात है। तो आपको पहले बेसिक्स कवर करनी है, देन एडवांस चीज़ें ऑटोमेटिक समझ में आएंगी। ओके, उसी तरह से है डेटा शीट। आपको कंप्लीट, आप कंप्लीट डेटा शीट यहाँ पे डेवलप कर पाओगे प्रॉपरली, अलग-अलग तरह की Excel रिपोर्ट शीट रिपोर्ट बना पाओगे Excel में proper. Result and division sheet मैं यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट्स करवाऊंगा। ऐसे भी काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं, प्रोजेक्ट्स की कोई लिमिटेशन नहीं है। लगभग मैंने बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स यहाँ पे कवर किए हैं और जैसे जैसे मैं यहाँ पे वीडियोज़ आपकी बढ़ती चली जाएंगी ऑटोमेटिक काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स आते चले जाएंगे, जिससे आप किसी भी तरह के प्रोजेक्ट्स में फंसोगे नहीं। सैलरी शीट वगैरह आप आसानी से डिफाइन कर पाओगे। अटेंडेंस, जैसे एम्प्लॉयज़ की अटेंडेंस होती है, या आप स्कूल्स, कॉलेजेस, इंस्टीट्यूशंस सब में मैनेज करना चाह रहे हो तो वहाँ पर भी अटेंडेंस होती है स्टूडेंट्स वगैरह की, तो आप ना वहाँ पर भी प्रॉपर ये अटेंडेंस शीट्स वगैरह को मैनेज कर पाओगे, है ना। ओके, उसी तरह से है जीएसटी इनवॉइस। आप प्रॉपर जीएसटी आप प्रॉपर जीएसटी इनवॉइस के अंदर काम कर पाओगे कि कैसे हम लोग जीएसटी को मैनेज करेंगे और इससे रिलेटेड कैसे हम लोग बिल तैयार करेंगे। पूरी बिल को मैं डिज़ाइन करने सिखाऊंगा। और सबसे बड़ी चीज़ है ना, ये बिल जो होगी ना, ये ऑटोमेट बिल होगी जो आपका समय काफ़ी ज़्यादा बचाएगी। मतलब आप सिंपली केवल अगर आप किसी भी चीज़ की बिजनेस कर रहे हो ना, तो आप सिंपली एक ड्रैग डाउन ऑप्शन से चूज करोगे, ऑटोमेटिक उसकी प्राइस, क्वांटिटीज केवल डालोगे, ऑटोमेटिक सब कुछ कैलकुलेट करके रख देगा। Chart and much more, chart वगैरह बनाना, जैसे ग्राफ का मैंने बात बताया ना, ऐसे काफ़ी सारे स्पेशल टॉपिक्स के इसके अंदर कवर होंगे, है ना। सो Excel को सबसे पहले हम लोग लॉन्च करने के लिए सीखते हैं कि Excel आप लॉन्च कैसे करोगे। आप, आपके पास सपोज न्यू सिस्टम है, है ना, अब आपके पास है न्यू सिस्टम, आपने न्यू सिस्टम परचेस किया। अब देखो जनरली अभी के समय में अगर 2023 की बात करें तो अभी के समय में कोई भी न्यू सिस्टम परचेस करोगे ना, तो आपको ना उसके साथ अटैच मिलेगा free of cost Microsoft Office, समझ गए ना। ये एक सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको ना एम एस ऑफिस की पूरी की पूरी बंडल आपको मिल जाती है फ्री में, लगभग इवन सारे लैपटॉप में ये चीज़ें मिल जाती है, ठीक है ना। मैंने अभी तक जैसा मेरे को आइडिया लग रहा है कि लगभग सारे लैपटॉप में ये चीज़ें अवेलेबल है। हम लोग काफ़ी बच्चों को लैपटॉप परचेस करवाते हैं तो उसमें ना एम एस ऑफिस की पैकेज ऑटोमेटिक फ्री मिल जाती है। बाय द वे, अगर आपके पास नहीं है ना तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डाउनलोड करो एम एस ऑफिस की package from official website. Official website कौन सा है माइक्रोसॉफ्ट का, तो आप माइक्रोसॉफ्ट सिंपली आप सर्च करो गूगल पे MS Excel नहीं, आपको क्या सर्च करना है ना, आपको MS Excel वर्ड नहीं सर्च करना है, आपको सर्च करना है एम एस ऑफिस डाउनलोड। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है ना, कि आपको माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट से ना डाउनलोड एम एस ऑफिस, आपको एम एस ऑफिस की पैकेज को डाउनलोड करनी पड़ेगी, है ना। आप Excel डाउनलोड मारोगे तो नहीं होगा, क्योंकि Excel जो है ना एम एस ऑफिस के अंदर का एक पार्ट है। एम एस ऑफिस के अंदर ना microsoft excel की टॉपिक इंक्लूड होती है, जैसे वर्ड होता है, Excel होता है, पावर पॉइंट होता है, ये तीन टॉपिक काफ़ी ज़्यादा चलता है ऑफिस के अंदर, जिसमें Excel एक पार्ट है उसका। तो आप microsoft excel या नहीं तो आप सिंपल सा बात मैं बता रहा हूँ, अगर नहीं ज़्यादा आइडिया लग रहा है, इंटरनेट से अगर ढूंढ पा रहे हो तब तो अच्छी चीज़ें हैं, नहीं ढूंढ पा रहे हो तो दो तीन सौ रुपये लेगा, कोई भी लोकल दुकानदार के पास जाओ, दो तीन सौ रुपये में वो आपको इंस्टॉल करके दे देगा, ठीक है ना, टू टू थ्री हंड्रेड में। क्लियर है? तो आप आसानी से जाके इसे इंस्टॉल करवा लो फटाफट, ठीक है। और अगर आइडिया लग रहा है तो आप आसानी से ढूंढने की कोशिश करो, मिल जाएगा। मैंने काफ़ी सारे इससे रिलेटेड भी वीडियोस बना के रखा हुआ है, ठीक है ना। तो आपको सबसे पहले ना माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल कर लेना है प्रॉपर अपने सिस्टम्स के अंदर। अब देखो वर्जन्स की बात करें ना कि अब कौन सा वर्जन इंस्टॉल करें, तो ट्राई करो लेटेस्ट वाले वर्जन इंस्टॉल करवा लो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे चलेगा कोई भी वर्जन, 2007 हो आपके पास, 2010 हो आपके पास, और 2013 या 2016 की बात करें, 2019 की बात करें, कोई सा भी वर्जन हो, इससे कोई मतलब नहीं है। लगभग सब वर्जन सेम होता है, थोड़ी बहुत लुक, थोड़ी बहुत गेटअप वगैरह चेंज कर दी जाती है। साफ बात मैं अगर बताऊं तो आप याद करो, पुराने वाले मोबाइल आप लोग चला पाते थे ना, ओल्ड फ़ोन हम लोग आसानी से चला पाते थे। एज इट इज़, क्या नए फ़ोन को चलाने में कोई दिक्कत होती है क्या? नहीं दिक्कत होती है ना, थोड़ी बहुत अपडेशन आती है नई फ़ोन के अंदर। एज इट इज़ ऐसे ही हमारी प्रोग्राम्स होती है कि अगर पुराना प्रोग्राम्स हम चलाने जानते हैं, 2010 जानते हैं, तो ऐसा नहीं कि 2021 में दिक्कत होगा। लेकिन अगर अभी आप सीख रहे हो, अभी के टाइम पे मैं कवर करूंगा कि आप 2021 या उससे ऊपर वाले वर्जन्स को कवर करो। फिलहाल भी 2021 काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट वर्जन है, है ना। ओके, सो अब आप क्या करो, सबसे पहले इंस्टॉल कर लो। मेरे केसेस में ना ये ऑलरेडी इंस्टॉल है मेरे सिस्टम्स के अंडर, ठीक है। और देखो मैंने ना इसे नोट वाइज रखा है, ठीक है ना। तो आप इसको अगर आप प्रॉपर्ली कॉपी में नोट करोगे ना तो ज़्यादा आपको क्लियर होगा, क्योंकि नोट लिखने से ना क्या होता है, हम लोग जब बच्चों को पढ़ाते हैं तो वो जब लिखता है ना तो वो चीज़ें ज़्यादा क्लियर होती है, ठीक है ना। तो इसलिए लिखने की कोशिश करो, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपको। मैं एकदम प्रॉपर नोट वाइज आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, ठीक है ना। जब मैं प्रोजेक्ट कराऊंगा तो ऑटोमेटिक प्रैक्टिकल सेक्शन मैं इसके अंदर दिखाने वाला हूँ, ठीक है ना। ओके, अभी देखो microsoft excel जब आपने इंस्टॉल कर लिया आपके सिस्टम में, सपोज microsoft excel है और आपको चेक भी करना है कि microsoft excel है कि नहीं है, तो आप सिंपली ना स्टार्ट पे क्लिक करो। स्टार्ट पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है, स्टार्ट वाला सेक्शन, नीचे वाले सेक्शंस पे, और वहां पे ना स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली टाइप करना है E X C E L Excel, है ना, और आपको Excel का आइकन दिखेगा, उस पर आप क्या कर दो, क्लिक कर दो। जैसे क्लिक करोगे ना, ये जो इंटरफेस है ना, ये इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा, यही इंटरफेस आपके सामने रहेगा, है ना। तो ये इंटरफेस आपका जो है ये microsoft excel का इंटरफेस है, है ना। आप देखो इसमें ना चीजें क्या होती है ना, इसमें ब्लैंक नहीं होती है, याद रखिएगा, इसमें ना शीट बनी होती है, इसके अंदर शीट होती है, ठीक है ना। और शीट का मतलब है ना, ये एक देखो इस तरह का जो डब्बा होता है ना, हम लोग डब्बा बोलते हैं इसको जनरली केसेस में, बट microsoft excel के अंदर इस डब्बे को क्या बोला जाता है पता है? बताओ क्या बोला जाता है? Cell, C E double L cell, ठीक है ना। तो आप इसको डब्बा मत बोलिएगा। ये combination of row and column, row and column के कॉम्बिनेशन से ना ये मिल के बना हुआ एक डब्बा है, ठीक है ना। तो आपको ऐसा ही शीट मिलेगा, और एक्चुअली ये जो शीट है ना, ये अपने को बहुत ज़्यादा हेल्प करता है काम करने में। तो ये एक तरह की वर्किंग शीट है, समझ गया ना, स्प्रेडशीट भी इसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से microsoft Excel प्रॉपरली स्टार्ट कर लो, ऐसी आपको इंटरफेस दिखने वाली है। अब चलो इसकी थोड़ी स्क्रीन हम लोग देख लेते हैं बड़ी साइज में। तो देखो इसके अंदर ना सबसे पहले ऊपर वाले सेक्शंस पे आ जाओ। सबसे पहले यहाँ जो दिख रहा है आपको होम, इंसर्ट है ना, पेज लेआउट शो कर रहा है, फॉर्मूला शो कर रहा है, ये हमारी मेन्यू बार है, है ना। ये देखो ये मेन्यू है, या इसको हम लोग ना यहाँ पे टैब भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टैब। जैसे ये home tab, insert tab, page layout tab, formula tab, ऐसे करके काफ़ी सारे टैब होते हैं। हर और टैब के अंदर आप देखो ना, ये पूरी की पूरी स्क्रीन शो कर रही है ना, जिसके अंदर आप देखो कि होम टैब के अंदर क्या क्या है। होम टैब के अंदर है आपकी कट, कॉपी, पेस्ट, ऐसे काफ़ी चीज़ें दिख रही है। एक सेकेंड, मैं यहाँ पे थोड़ा सा पेन चेंज कर देता हूँ। ओके, तो होम टैब के अंदर आपको क्या दिख रही है, काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहा है। जैसे ये आपको दिख रहा है ना पूरा का पूरा ग्रुप, तो ये पूरी की पूरी ना क्लिपबोर्ड एक ग्रुप है, याद रखिएगा, ये पूरी की पूरी एक ग्रुप है, ठीक है। अब क्लिपबोर्ड है होम के अंदर, फिर इसके अंदर हमारी क्या है, पूरी की पूरी फॉन्ट ग्रुप है। ऐसे ना एक जो टैब होता है ना, ये डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल ग्रुप से मिलके बनाता है, और यही ग्रुप का कॉम्बिनेशन है रिबन कहलाता है, ठीक है। जैसे अब होम टैब के अंदर ना काफ़ी सारे ग्रुप्स हैं, है ना, क्लिपबोर्ड है, फॉन्ट है, अलाइनमेंट है, नंबर है, स्टाइल है, सेल्स है, एडिटिंग है, ऐसे काफ़ी सारे ग्रुप्स हैं। और हर ग्रुप के अंदर आप देखो ना काफ़ी सारे, जैसे सेल, सेल ये क्या है, एक ग्रुप है। इस ग्रुप के अंदर ना काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, जैसे सेल के अंदर इंसर्ट, डिलीट, फॉर्मेट, ठीक है ना। तो इस तरह से ना काफ़ी सारे ग्रुप्स मल्टीपल कमांड से मिलके बने होते हैं, ठीक है। सबके अंदर कुछ ना कुछ ऑप्शन मिलेगा जिसको हम लोग ना धीरे धीरे सारी चीज़ों को बारीकी से सीखेंगे, ठीक है। अभी देखो मैटर क्या है, ये जो एक्स्ट्रा एरिया दिख रहे हो ना, ये खाली एरिया, हम जो भी फॉर्मूला टाइप करेंगे, जिस भी जगह पे हम फॉर्मूला टाइप करेंगे, समझ गए ना, जैसे अगर हम यहाँ पे फॉर्मूला टाइप करेंगे ना, तो ये फॉर्मूला एक्चुअल में आपको फॉर्मूला बार यहाँ पे शो करेगा, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला अपने को फॉर्मूला बार में शो करेगा। ये जो दिख रहा है ना ए बी सी डी, ये हमारी कॉलम वाली सेक्शन हुई। इधर से जो one two three four five six seven eight दिख रहा है ना, ये हमारी रॉ वाली सेक्शन हुई, ठीक है ना। अच्छा, ये पूरी की पूरी जो एरिया है ना, ये पूरी एरिया वर्कशीट है, क्लियर है। तो इसको हम लोग देखो यहाँ पे है ना शीट एरिया या वर्किंग एरिया, इसी एरिया में हमारा वर्क होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, पूरा दूर दूर तक फैला हुआ है, काफ़ी ज़्यादा इसमें होता है सेक्शन, ठीक है ना। अब देखो नीचे जो आप दिख रहा है ना जूम कंट्रोल, आप यहाँ से माइनस पे क्लिक करोगे, इस पेज की साइज क्या होगा ना, डिक्रीज होगा, और प्लस वाले से क्या होगा, पेज की साइज ना इंक्रीज होगा, माइनस से ऑटोमेटिक पेज की साइज डिक्रीज होगा। तो ये बेसिक साइज स्क्रीन है, इन सब चीज़ों को जैसे जैसे सीखते चले जाएंगे ना, ऑटोमेटिक और भी ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है ना। तो आगे और कंटिन्यू करते हैं एकदम बेसिक चीज़ों से। जैसे मैंने आपसे कमिटमेंट किया हुआ था ना कि फर्स्ट टॉपिक हमारी होंगी मैथमेटिक्स फॉर्मूला, यहाँ पे हम लोग कवर करने वाले हैं मैथमेटिकल फॉर्मूला। ओके, जो हमारी टॉपिक्स होने वाली है ना वो मैथमेटिक्स से स्टार्ट होने वाली है। तो मैथमेटिक्स के अंदर सबसे पहले अपने पास है जोड़, कि हम लोग प्लस का काम कैसे करेंगे, है ना। तो अपने को देखो, कोई भी मैथ, आपने मैथ स्टार्ट किया था एक समय पे, याद करो आप लोग काफ़ी छोटे हो गए तो मैथमेटिक्स हमने सीखा था। तो सबसे पहले क्या सिखाया जाता है टीचर्स के ज़रिए, तो हमारे टीचर जो होते हैं ना वो अपने को प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवीज़न ये सब सारी चीज़ें सिखाते हैं। इसको सिखाने के बाद ना ऑटोमेटिक हम लोग इन सब चीज़ों के कॉम्बिनेशन से ना अलग अलग, मतलब आप रखो कि बड़ा बड़ा काम आपने आप करने लगते हो, बड़ी बड़ी इक्वेशन आप बनाने लगते हो, बड़ी बड़ी समीकरण आप तैयार करने लगते हो, है ना, बड़ा बड़ा क्वेश्चंस आप सॉल्व करते हो, बड़ी बड़ी मतलब मैथमेटिक्स की हाई लेवल की कैलकुलेशन आप प्रॉपर कवर कर पाते हो, है ना। तो वो चीज़ें क्या है ना कि सबका एक क्या है, एक बेसिक्स है। तो ये एक बेसिक्स लेवल हुआ, प्लस माइनस एस्टेरिस्क या इसको हम लोग मल्टीप्लाई कहते हैं या डिवाइड डिवीजन, तो ये एक बेसिक्स लेवल है। तो एक्चुअल में भी उसी तरह से आपको सबसे पहले बेसिक चीज़ों को सीखना पड़ेगा। अब जैसे सबसे पहले है जोड़, अब यहाँ पे देखो जोड़ दिया गया है, इसमें is equal to sum C two से जी टू। सपोज मान के चलो ना इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। जैसे मान के चलो ये अपने पास डब्बा है, ये अपने पास एक सेक्शन है, इसमें काफ़ी सारे, मान के चलो ये Excel का एक शीट है, ठीक है ना। अब मैं इसमें कुछ लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखो ऊपर की काउंटिंग कैसे स्टार्ट होती है, तो ए बी सी डी के फॉर्म में होती है। कैसे? ए बी सी डी के फॉर्म में, ए हुआ, ये बी हुआ, ये सी हुआ, ये डी हुआ, ये ई हुआ, ओके। उसी तरह से ये वन टू थ्री फोर, मैं ऐसे प्रैक्टिकल भी दिखा दूंगा जिससे ना आपको चीज़ें ज़्यादा आसान हो जाएंगी, है ना। अब देखो यहाँ पे कोई भी वैल्यू आप लिख लो, सपोज सी, सी जैसे यहाँ पे ना एग्जाम्पल में दिया है सी टू से जी टू, अगर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव, सपोज यहाँ पे मैंने लिख दिया फाइव, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे एट, यहाँ पे ट्वेल्व। अब मुझे इस सबको ना जोड़ना है, क्या करना है, इसको जोड़ना है। तो सबसे पहले ना आपको सेल को पहचानने के लिए सीखना होगा, ठीक है ना। अगर मैं बात करूँ कि इस वाले सेल का क्या नाम है, ठीक है ना। अब मैं बात करता हूँ कि ये जो फाइव लिखा हुआ है ना, इस सेल का एक नाम बताओ क्या है। तो आपको देखना है, ये ऊपर क्या है ना, ए है, और इधर बगल में क्या है ना, टू है। तो ये क्या है, इस सेल का क्या नाम है, टू है। अगर मैं बात करूँ ये ट्वेल्व कौन से सेल में है, तो देखो ऊपर क्या है, डी है, और इसके बगल में क्या है, डी टू। तो मतलब ट्वेल्व कौन से सेल में है, डी टू में है। अगर मैं बात करूँ कि ये एट, ये जो एट दिख रही है, ये कौन से सेल में है, जल्दी बताओ। ओके, तो ये एट जो है ना सी और टू के सामने, मतलब एट कौन से सेल में है, सी टू है। अच्छा, मैं अगर यहाँ पे लिख दूँ सिक्स, तो सिक्स बताओ कौन से सेल में है, तो सी के सामने और इधर सामने देखो फोर। तो ऐसे रॉ एंड कॉलम को मिला के ना आपको चेक करना है, तो ये कौन से सेल में है। अगर मैं बोलूँ कि सिक्स को आपको इंडिकेट करना है, तो आप यहाँ लिख दो सी फोर। तो देखो सेल पहचानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जब सेल पहचान लोगे तो आइडिया लग जाएगा। उसी तरह से अगर मेरे को जोड़ना है फाइव सिक्स एट ट्वेल्व, है ना, अगर अपने को इन चीज़ों को जोड़ना है तो हम कैसे जोड़ेंगे, तो यहाँ पे simply is equal to sum, मतलब अगर मेरे को ये वाले सेक्शंस के लिए फॉर्मूला यूज करना है तो is equal to sum A two से लेके कहाँ तक जोड़ना है, डी टू तक, है ना। और ये प्रॉपरली क्या होगा कि इसे ना प्रॉपरली ये जोड़ देगा। तो ये तरीका है। उसी तरह से जोड़ने का ये भी लॉजिक अप्लाई कर सकते हैं, C two plus D two plus E two plus F two plus G two, है ना। मतलब आप सेल का नाम डाल दो वैसे भी काम कर जाएगा। या नहीं तो forty five plus sixty six plus forty two plus forty four plus sixty three, ये भी लॉजिक अप्लाई कर सकते हो आप, समझ गए ना। तो ऐसा नहीं है कि लॉजिक हम कुछ भी अप्लाई नहीं कर सकते, बहुत तरीका है डिफरेंट डिफरेंट। ये तीन तरीका है जिस तरीके से प्रॉपर वे में हम लोग जोड़ सकते हैं। एक ऑटो सम का भी सेक्शन आता है, कुछ इस तरह से साइन होता है हमारे सिस्टम्स के अंदर, जिससे भी आप जोड़ सकते हो। तो मैं वो आपको बताऊंगा एज ए प्रैक्टिकल क्लासेस में कि कैसे ये चीज़ें कवर होंगी। उसी तरह से घटाव, अगर अपने को घटाना है तो घटाने का सेक्शन कैसे यूज होगा, तो जैसे G two minus C two, cell के नाम के थ्रू भी आप इसे घटा सकते हो, अदरवाइज सेल का नाम यूज़ कर दो और वैल्यू यूज़ कर दो।
तो जो भी वैल्यू।
होता है ना कभी कभी कि अपने पास सेल में जी टू अवेलेबल है लेकिन मेरे को फिफ्टी सिक्स एक सेक्शन आ रहा है, मतलब बोला जाए कि एट में से ना, ये जो एट है ना, एट में से आपको टू को घटाना है, तो देखो एट तो है नहीं, सॉरी एट तो है अपने पास, तो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे एट कौन से सेल में, जल्दी बताओ, सी टू में, तो सी टू, लेकिन अपने को इसको टू को घटाना है, तो टू तो इस वाले डब्बे में लिखा हुआ ही नहीं, इस वाले सेल में तो है ही नहीं, तो क्या करेंगे अपने मन से टू लिख देंगे। मतलब इस लॉजिक पे भी कार्य करती है हमारी microsoft excel। या नहीं तो आप यही सेम लॉजिक को ऐसे भी कर सकते हो कि अपने को टू में से सी टू को घटाना है, तो इस लॉजिक पे भी ना प्रॉपरली microsoft excel कार्य करती है। तो चलो हम इसको एज एन प्रैक्टिकल क्लासेस देखते हैं कि कैसे ये काम होगा, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट पे क्लिक करेंगे ना, जो प्रोसीजर था E X C E L Excel type करेंगे, और देखो यहाँ पे Excel आइकन शो कर रहा है ना, इस Excel आइकन पे क्लिक करेंगे।
और इस तरह के अपने पास शीट शो करेगा, ठीक है ना। तो आपको ब्लैंक वर्कशीट पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसा मैंने आपको दिखाया था ना वैसा स्क्रीन यहाँ पे शो कर रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले स्क्रीन की साइज़ थोड़ा मैं बढ़ा लेता हूँ, यहाँ से जूम स्लाइडर पे क्लिक करके, प्लस वाले पे क्लिक करके हम इसकी स्क्रीन साइज़ थोड़ी सी बढ़ा लेते हैं ना। अब यहाँ पे देखो कहीं पर भी कुछ भी वैल्यू आप लिख सकते हो, जैसे अपने को यहाँ पे कुछ वैल्यू लिखना है फाइव, ट्वेल्व, फिफ्टीन, नाइनटीन, कहीं भी कुछ भी आप लिख लो, ठीक है ना। ट्वेल्व की जगह पे मैं फोर्टीन लिख देता हूँ, यहाँ पे मैं सेवन लिख देता हूँ, ठीक है ना। कहीं पे मैं नाइन्टी सिक्स लिख देता हूँ। तो इस तरह से ना अपने प्रॉपरली वर्क कर सकते हो। अब देखो फॉर्मूला अपने को चाहिए, अपने को ऐड करना है, तो हम जहाँ पे भी फॉर्मूला लिखेंगे ना आंसर्स वहीं पे आएगा। तो पहला फॉर्मूला जैसे मेरा सम वाला फॉर्मूला था, तो हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे ना is equal to sum bracket start, ठीक है ना, ब्रैकेट स्टार्ट करके यहाँ पे, और इस वाले सेल का क्या नाम है, सी थ्री। सी थ्री पे जैसे मैं क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पे सेक्शन शो कर जाएगा सी थ्री, और यहाँ पे हम लोग कॉलन का साइन डालेंगे शिफ्ट के साथ। आप देखो एल के बगल वाला जो साइन शो कर रहा है ना उसको शिफ्ट के साथ आपको प्रेस करना है, ठीक है ना। फिर कहाँ तक जोड़ना है, एफ थ्री तक। एफ थ्री पे क्लिक किया तो ऑटोमेटिक एफ थ्री ले लिया, और देखो जो भी चीज़ें है ना वो ये फॉर्मूला बार में आपको शो कर रही है। क्लियर है? बस ब्रैकेट बंद करके एंटर करो और आप देखो यहाँ पे आंसर जनरेट हो गया। अब देखो मैटर ये नहीं है कि आप प्लस निकालना है तो यहीं निकाल सकते हो, किसी भी सेल में निकाल सकते हो, हम यहाँ पर भी निकाल सकते हैं। तो मैंने दूसरा फॉर्मूला क्या बताया था आपको, दूसरा फॉर्मूला बताया था is equal to bracket start हम लोग करेंगे, ठीक है ना, और ये C three plus D three plus E three, मतलब ये दूसरा फॉर्मूला था, ठीक है ना। इन सबको लेके हम लोग ब्रैकेट बंद करके एंटर करते हैं। सॉरी एक ऑप्शन छूट गया, यहाँ प्लस नहीं लगाना है। अगर आपको आगे कुछ जोड़ना है तो प्लस लगा लो, और मुझे 14 भी जोड़ना है तो ले लो 14 और एंटर करो। तो देखो आंसर्स वहीं आएगा जहां पे आप फॉर्मूला लिखोगे। उसी तरह से सिंपल वे में भी आप काम कर सकते हो। इज इक्वल टू अपने को फाइव लिखना है, five plus nineteen plus twenty one, ऐसे भी ये चीज़ें आसानी से एंटर जनरेट, मतलब आपको आंसर जनरेट करेगी। तो ये प्लस करने का तरीका है। उसी तरह से अगर माइनस करना है, जिस भी सेल में माइनस करना है, जहां पे भी फॉर्मूला लिखोगे आंसर्स वहीं पे जनरेट होगा, ठीक है ना। तो हम लोग मान के चलो किसी भी वैल्यू में से माइनस करना चाहते हैं तो ब्रैकेट स्टार्ट करते हैं 51 और माइनस हम लोग करते हैं 96, तो मेरे हिसाब से माइनस में आंसर देना चाहिए, तो माइनस फोर्टी फाइव शो कर रहे हैं ना। या is equal to bracket start करते हैं ट्वेल्व डी थ्री और माइनस, मेरे पास ऐसी कोई वैल्यूज है जो नहीं है, जैसे थ्री नहीं है तो मेरे को थ्री माइनस करना है तो थ्री लिख के एंटर करेंगे। तो इस तरीके से ना आप देखो ये प्रॉपरली आंसर्स जनरेट कर सकता है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स ये एक टॉपिक थी हम लोगों की जिसमें हमने जोड़ और घटाव को सीखा, मतलब एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाली चीज़ों को सीखा। कोई भी इश्यूज जनरेट है, कोई भी एरर जनरेट है इन सब चीज़ों के टॉपिक से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो।
और अगर फर्स्ट टाइम अभी तक चैनल्स पे आए हो तो प्लीज़ इस चैनल्स को सब्सक्राइब करो और दोस्तों के साथ ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियोज़ में। Thank you.